फ्रेंड्स, मैं आपको कोई बीस तीस हज़ार रुपये खर्च करने के लिए नहीं बोल रही हूँ, केवल बीस या तीस रुपये में ही ये आपकी रेमेडी बनकर तैयार हो जाएगी। और इतना तो फ्रेंड्स आप अपने बालों के लिए कर ही सकते हो। Hi friends, welcome back to my channel. Friends, इस चीज़ को तो आप अच्छे से जानते ही होंगे, अगर नहीं भी जानते हैं तो मैं आपको बता देती हूँ। यह है पुदीना यानी कि मिंट। इसका इस्तेमाल अक्सर हम खाने में करते हैं, लेकिन ये बहुत सी दवाओं और तेलों में भी इस्तेमाल होता है। आज मैं भी आपको इससे एक मैजिकल ऑयल बनाकर दिखाऊंगी, एक ऐसा mint oil बताऊंगी जो आपकी बालों की सभी प्रॉब्लम्स को जड़ से ख़त्म कर देगा। ये इतनी बढ़िया चीज़ है फ्रेंड्स, जो आपके बालों का झड़ना तुरंत रोक सकती है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसकी क्या गारंटी है। फ्रेंड्स, मैं आपसे दस बीस हज़ार रुपये खर्च करने को नहीं बोल रही हूँ, ये केवल बीस तीस रुपये में ही बनकर तैयार हो जाएगी और आप अपने बालों के लिए बीस तीस रुपये तो खर्च कर ही सकते हैं। आप केवल एक वीक मेरे बताए हुए तरीके को इस्तेमाल करके देखिए, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि आपको मैंने कितना बढ़िया नुस्खा बताया है। pudina आपके स्कैल्प को ठंडा रखता है, जिससे आपके बालों को ज़रूरी पोषण मिलता है। यह आपके बालों से dandruff को दूर करता है, यह आपके बालों को काला, लंबा और चमकदार बनाता है। इसके अनेकों फ़ायदे हैं। ये बिल्कुल नेचुरल नुस्खा है जिसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए इस रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर लेना है pudina यानी कि मिंट। दोस्तों, pudina में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो कि dandruff को ख़त्म कर देते हैं। आपके बालों की जड़ें साफ रहती हैं और ये इन्फेक्शन को दूर करता है। pudina के अंदर कैरोटीन, विटामिन ए, सी और ई होता है, जो कि हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है। पुदीने की सबसे अच्छी बात यह है कि यह आपके स्कैल्प को ठंडा रखता है। इसमें मौजूद पोटेशियम, कॉपर और मैग्नीशियम बालों को मजबूती देते हैं। आपकी बालों की जड़ें मजबूत हो जाती हैं और उनको प्रॉपर पोषण देता है। इसको इस तरीके से इसकी पत्तियों को निकाल लेना है। एक बाउल आपको यहाँ पर लेनी है पुदीने की पत्तियाँ। अब आपको यहाँ पर लेना है कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। 200 एम एल के आसपास आपको यहाँ पर लेना है नारियल का तेल। आप चाहें तो इसे कम या ज़्यादा मात्रा में भी बना सकते हैं। इसको स्टोर करने में भी प्रॉब्लम नहीं है, लंबे टाइम तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। इसमें ना आपको कोई स्मेल आएगी ना आपको कुछ आएगा। आप इसे बड़ी आसानी से और बहुत ही ईजी तरीके से आप इसे बना सकते हैं। इन पत्तियों को आपको इस नारियल के तेल में डाल देना है। अब आपको इसे हल्की आंच पर इसको गर्म कर लेना है। फ्रेंड्स, पुदीने का तेल बालों की जड़ों पर लगाने से सिर में रक्त संचार बढ़ता है, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन आपका बहुत ही बढ़िया रहता है और आपके बालों को प्रॉपर पोषण मिलता है। इससे आपके बालों की चमक बढ़ती है और बाल आपके लंबे, काले और घने हो जाते हैं। और जो बाल झड़ रहे होते हैं वो भी झड़ना बंद हो जाते हैं। इस ऑयल को आपको टेन टू फिफ्टीन मिनट तक आपको गर्म कर लेना है। जब तक कि चटर पटर की आवाज़ जो होती है वो ख़त्म ना हो जाए तब तक आपको इसको गर्म कर लेना है। ध्यान रहे फ्रेंड्स, इसको ज़्यादा देर तक गर्म नहीं करना है। ये तेल आपके बालों से रूसी को जड़ से ख़त्म कर सकता है। जो सर में वाइट कलर का रूसी सी हो जाती है वो इसको निकाल देता है। जो सिर में रूसी जमसी जाती है उसको भी बिल्कुल ठीक कर देता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अब अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस को अब बंद कर देना है और इसको कुछ देर के लिए ऐसे ही ढककर छोड़ देना है ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अब ठंडा हो चुका है। पुदीने की पत्तियाँ बिल्कुल काली हो गई हैं। मिंट की सारी प्रॉपर्टीज़ इस ऑयल में अच्छे से आ चुकी हैं। अब इसको अच्छे से छान लेना है। फ्रेंड्स, आप इसे किसी कांच के कंटेनर में लंबे समय तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। पुदीने के गुण इस ऑयल में अच्छे से आ चुके हैं। देखा ना फ्रेंड्स आपने, हमारा ज़्यादा समय भी नहीं लगा और ना ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत। आपका ये तेल बहुत ही कम समय में बनकर रेडी हो जाता है और ये बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन ऑयल बनकर रेडी हुआ है हमारा। ये हमारे बालों की जितनी प्रॉब्लम्स होती हैं, जितने भी इन्फेक्शन होता है, उन सभी प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म कर देता है। इस तेल से आपको अपने बालों की जड़ों में बढ़िया तरीके से मालिश करनी है। अच्छे से अपने बालों की जड़ों पर लगाइए, अपने बालों की लेंथ पर भी आप इसे लगाइए। जब ये आपके बालों में अच्छे से लग जाए तो उसे कम से कम दो से तीन घंटे के लिए इसे लगा कर रखिए। उसके बाद आप अपने बालों को वॉश कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी लगा कर रख सकते हैं। अगर आप इस ऑयल को ओवरनाइट लगा कर रखेंगे तो इसके रिज़ल्ट और भी अच्छे दिखेंगे, बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आपको इसके मिलेंगे। बालों का झड़ना और जो बाल टूटते हैं वो भी बंद हो जाएंगे। आपके बाल देखते ही देखते लंबे, काले और घने हो जाएंगे, जड़ से मजबूत भी हो जाएंगे। अगर बालों में रूसी है तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बहुत ही अच्छा और नेचुरल ऑयल है। आप इस ऑयल को बेझिझक होकर अपने बालों पर लगा सकते हैं, चाहे बॉयज़ हो चाहे गर्ल्स हो, आप इस ऑयल को अपने बालों पर लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस ऑयल को ज़रूर ट्राई करके देखिए और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इसके आपको रिज़ल्ट कैसे मिले। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अब मैं मिलूंगी आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसी ही नेचुरल और घरेलू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.